Hello and welcome to BrijBala Education YouTube channel. आज के इस एजुकेशनल लेक्चर में बच्चों हम डिस्कस करने वाले हैं class ninth English Beehive book की story The Snake and the Mirror को। स्टूडेंट्स, ये एक बहुत ही अच्छी स्टोरी है जिसको लिखा है वैकोम मोहम्मद बशीर ने। मलयालम की स्टोरी है ये और इसको मलयालम से इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का काम किया है अब्दुल्ला जी ने, वी अब्दुल्ला जी ने। तो चलिए शुरू करते हैं स्टोरी को हम। क्या देखिए, ये जो स्टोरी है ये एक तरह का नरेशन है। नरेशन का मतलब राइटर इस स्टोरी में अपनी खुद की कहानी सुना रहा है। Has a snake ever coiled itself round any part of your body, a full blooded cobra? All of us fell silent. क्या किसी स्नेक ने कभी तुम्हारी बॉडी के चारों तरफ कोयल किया है? कोयल का मतलब इस तरीके से तुम्हारी बाह के ऊपर या टांगों के ऊपर इस तरीके से कभी किसी कोबरा ने, किसी स्नेक ने कोयल किया है? एक फुल ब्लडेड कोबरा, एक कंप्लीट पूरा जिंदा कोबरा। हम सब चुप हो गए। ये क्वेश्चन एक होम्योपैथ यानी होम्योपैथिक डॉक्टर की तरफ से आया था। ये टॉपिक <clears throat> तब आया, यानी डॉक्टर ने स्नेक का जिक्र तब किया जब हम सारे मिलके स्नेक्स के ऊपर डिस्कशंस कर रहे थे। हम सब अटेंटिवली सुन रहे थे। तो डॉक्टर अपनी कहानी जो है वो कंटिन्यू करता है और हम सब बाकी जो लो-, जो लोग हैं वो बैठ के उसकी बात को अटेंटिवली सुन रहे थे। हॉट समर नाइट थी, गर्मियों का मौसम था और एक गर्मियों की रात थी, लगभग दस बजे थे। मैंने रेस्टोरेंट में अपना खाना खाया और मेरे कमरे में वापस आ गया। मैंने ऊपर से एक आवाज़ सुनी, जिस कमरे में मैं था उसके ऊपर की तरफ से, छत की तरफ से मैंने एक आवाज़ सुनी जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला। ये साउंड मेरे कमरे में अक्सर आती रहती हैं। ये एक फैमिलियर साउंड थी। फैमिलियर का मतलब जो आवाज़ें अक्सर मैं अपने कमरे में सुनता रहता हूँ। आराम से कोई भी बता सकता है कि ये चूहों की आवाज़ थी। ये कहा जा सकता है कि रैट्स और मैं उस कमरे में साथ-साथ रहते थे, शेयरिंग में रहते थे उस रूम में, क्योंकि जितना कम कब्जा उस रूम में मेरा था उतना ही कब्जा उस रूम में रैट्स का भी था। मैंने अपना माचिस का बॉक्स बाहर निकाला, केरोसिन लैंप जो टेबल पे रखा हुआ था उसको लाइट किया, क्योंकि कमरे में अंधेरा था तो लाइट किया, केरोसिन लैंप जलाया मैंने। उस घर में बिजली नहीं थी, घर के उस कमरे में बिजली नहीं थी। ये एक छोटा सा किराए का कमरा था। मैंने अभी मेडिकल प्रैक्टिस शुरू ही की थी। मेरी earnings were, my earnings were meagre, मतलब मेरी कमाई बहुत कम थी। मीगर का मतलब बहुत कम थी। मेरे पास लगभग साठ रुपए थे मेरे सूटकेस में, उसके साथ कुछ शर्ट्स और धोती थी पहनने के लिए, और मेरे पास एक अकेला, सोलिटरी का मतलब एक अकेला ब्लैक कोट था, एक ही ब्लैक कोट था जो मैं उस वक्त पहने हुआ, हुए था जब मैं कमरे में आया। मैंने अपना ब्लैक कोट उतारा, वाइट शर्ट उतारी और नोट सो वाइट वेस्ट उतारी। नोट सो वाइट, अब देखिए ये चीज़ काफ़ी जो है एक तरफ पॉइंट करती है। नोट सो वाइट का मतलब जब सफ़ेद रंग की बनियान को लंबे टाइम तक पहना जाता है तो वो येलोइश हो जाती है, इतनी गंदी हो जाती है कि बार बार धोने के बाद भी अच्छे से साफ नहीं होती। तो इसने कहा है कि नॉट सो वाइट वेस्ट, ठीक है, बनियान है एक जो वाइट थी शुरू में, लेकिन लगातार यूज करने की वजह से वो भद्दी दिखने लगी है। और मैंने ये अपने सारे कपड़े जो है टांग दिए। मैंने कमरे में दो खिड़कियाँ थी वो खोली। ये एक बाहर की तरफ बना हुआ कमरा था, आउटर रूम था, जिसकी एक दीवार की खिड़की खोलने पे ओपन यार्ड, खुला आँगन नजर आता था। ठीक है, यानी इस ये कमरा तीन तरफ से बंद था, एक तरफ से खुला आँगन था। इस घर की छत पे टाइल्ड रूफ थी, जैसा कि यहाँ दिखाया गया इस पिक्चर में, देखिए टाइलें लगी हुई थी रूफ पे, लंबे लंबे गेबल्स थे। ये देखिए ये वाला जो पार्ट है, दिस इज अ गेबल, ये गेबल है। और इस गेबल को सपोर्ट करने के लिए बीम्स लगाए गए थे दीवार के और गेबल के बीच में। ठीक है, ये देखिए जैसे बीम किस तरीके से कहेंगे हम, यहाँ पे इस तरीके से एक बीम लगाया गया है और यहाँ पे एक बीम लगाया गया होगा, इनके बीच में एक बीम लगाया गया होगा। ठीक है, तो बीम्स होते हैं दीवारों को सपोर्ट करने के लिए लगाए जाते हैं, छत को और दीवारों को सपोर्ट करने के लिए। कोई सीलिंग नहीं बनाई गई थी। ठीक है, छत इसकी ये देखिए, ये यहाँ पे इस तरीके से छत थी इसकी, स्लोपिंग रूफ थी इसकी, और, और इसके अलावा इसके नीचे कुछ भी नहीं था। तो चूहों के लिए काफ़ी स्पेस था, मतलब चूहे उन बीम्स के ऊपर चल फिर सकते थे, अपना घर बना सकते थे। There was a regular traffic of rats to and from the beam. लगातार रैट्स मूव करते रहते थे उस बीम के आगे पीछे, उस बीम की तरफ, उस बीम से बाहर की तरफ, लगातार रैट्स मूव करते रहते थे, रैट्स का ट्रैफिक रहता था। मैंने अपना बेड तैयार किया, मेरे बेड को मैंने दीवार के पास खींचा। दीवार के पास शायद इसलिए खींचा होगा क्योंकि गर्मी का की रात थी, कमरे में पंखा वगैरह था नहीं, इलेक्ट्रिसिटी थी नहीं, तो शायद हवा के लिए उसने बेड को, अ, खिड़की के पास ख-, अ, खींचा होगा। मैं लेट गया लेकिन मैं सो नहीं पाया। मैं उठा और बाहर बरामदे में आ गया, बाहर वेरेंडा में आ गया थोड़ी हवा लेने के लिए। लेकिन ऐसा लग रहा था कि जो विंड गॉड है, जो हवा के भगवान है, जो वरुण देवता हैं, उन्होंने छुट्टी ले रखी है। हैव टेकन टाइम ऑफ का मतलब उन्होंने कुछ समय की, कुछ टाइम की छुट्टी ले रखी है, हवा बिल्कुल चल ही नहीं रही थी। मैं वापस रूम में चला गया और चेयर पे बैठ गया। मैंने अपने पास रखा एक बॉक्स खोला जो टेबल के नीचे था, टेबल के पास था। उसमें से एक बुक निकाली जिसका नाम था मेटीरिया मेडिका। ये कोई मेडिकल से रिलेटेड ही बुक लगती है। तो मैंने एक बुक निकाली, मैंने उसको, अ, टेबल के ऊपर, उस टेबल के ऊपर रखे खोला जिसके ऊपर लैंप रखा हुआ था, और उसी टेबल के ऊपर एक बड़ा सा मिरर भी रखा हुआ था। A small comb lay beside the mirror, और एक छोटा सा कंघा भी उस मिरर के साइड में रखा हुआ था।
One feels tempted to look into a mirror when it is near one. हर कोई अगर उसके पास पास कोई मिरर होगा तो हमें उसके अंदर देखने की ललक होगी, टेम्पटेशन होगी उसके अंदर देखने की। तो मुझे भी हुई, मैंने भी अपने आप को मिरर में देखा। उन दिनों मैं ब्यूटी का ग्रेट एडमायरर था, यानी सुंदरता को चाहने वाला था, अपने आप को बहुत सुंदर समझता था और सुंदरता को चाहने वाला था मैं। मेरे लिए सुंदरता बहुत बड़ी चीज़ होती थी उन दिनों में। I believed in making myself look handsome, और मैं अपने आप को और ज़्यादा हैंडसम दिखाने के लिए कुछ ना कुछ करता रहता था, जैसे बाल बनाना, मुंह को साफ रखना, क्रीम पाउडर वगैरह लगाना, तो इस तरह की चीज़ें मैं करता था। मैं अनमेरिड था और मैं एक डॉक्टर था। अब उसको इस बात पे बड़ा गर्व है कि वो एक अनमेरिड है, एलिजिबल बैचलर है वो ये मानता है, और एक डॉक्टर है वो, उसका प्रोफेशन भी ऐसा है जिस पे मतलब ज़्यादातर लोग जिसको पसंद करते हैं। I felt I had to make my presence felt. मुझे लगा कि मुझे कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे लोगों की को मेरी प्रेजेंस का एहसास हो, मेरी मौजूदगी का पता चले, मुझे अपने आप को और हैंडसम दिखाने की कोशिश करनी चाहिए। मैंने कंघा उठाया, अपने बालों में से कंघे को फिराया, ran it through my hair, मैंने अपने बालों को कंघा किया, and adjusted the parting. Parting होता है जो हम बालों में मांग निकालते हैं बीच में या साइड में, जैसे लड़कियां ज़्यादातर बीच में निकालती हैं, लड़के साइड में निकालते हैं। तो मैंने पार्टिंग को यानी अपनी बालों की मांग को एडजस्ट किया ताकि वो स्ट्रेट और नीट, सीधी और साफ दिखाई दिए, इसलिए मैंने अपने बालों की मांग को एडजस्ट किया। Again I heard that sound from above. दोबारा फिर मैंने ऊपर से एक आवाज़ सुनी। पहले भी इसने एक आवाज़ सुनी थी, ठीक है, जैसे चूहों की आवाज़ आ रही है, तो इसी तरह की एक दूसरी आवाज़ भी ऊपर से उसने सुनाई दी। लेकिन उसने कोई ज़्यादा ध्यान नहीं दिया क्योंकि पहले भी चैप्टर में बताया गया है कि इस तरह की आवाज़ों से वो काफ़ी फेमिलियर था। मैंने, अ, मिरर में अपने चेहरे की तरफ क्लोजली देखा, पास जाके अपने मिरर में अपना चेहरा देखा और एक बड़ा इंपॉर्टेंट डिसीजन मैंने लिया। मैंने क्या डिसीजन लिया कि मैं हर रोज़ शेव करूँगा, एक पतली सी मूंछ रखूँगा ताकि मैं और हैंडसम दिख सकूँ। आखिरकार मैं एक कुंवारा लड़का हूँ और एक एलिजिबल बैचलर हूँ, एक डॉक्टर हूँ। मैंने मिरर में देखा और स्माइल किया। काफ़ी अट्रैक्टिव स्माइल थी मेरी। मेरी स्माइल जब मेरे चेहरे पे आई तो मेरा चेहरा और ज़्यादा अच्छा दिखने लगा। मैंने एक और धरती हिला देने वाला डिसीजन लिया। अब इसके लिए तो ये अर्थ शेकिंग डिसीजन है, लेकिन हम जैसों के लिए एक अनइम्पोर्टेंट सा डिसीजन है ये। क्या डिसीजन लिया उसने? क्या अर्थ शेकिंग डिसीजन लिया कि मैं हमेशा अपने चेहरे पे ये स्माइल रखूंगा क्योंकि इससे मैं और ज़्यादा हैंडसम दिखाई देता हूँ। ठीक है। I was after all a bachelor. आखिरकार मैं एक बैचलर हूँ, एक कुंवारा लड़का हूँ और एक डॉक्टर भी हूँ, उससे ऊपर एक डॉक्टर हूँ मैं। ठीक है, तो वो ऐसा इसलिए कह रहा है क्योंकि वो दिखने में अच्छा है, ऊपर से उसका प्रोफेशन भी अच्छा है। ठीक है, तो उसका ये मानना है कि मैं एक काफ़ी एलिजिबल लड़का हूँ। Again came that noise from above. दोबारा फिर ऊपर से वही आवाज़ आई।
I got up, paced up and down the room, मैं खड़ा हुआ, paced up and down the room, room के चक्कर लगाए मैंने, रूम में वॉकिंग किया। फिर then another lovely thought struck me, फिर एक और बड़ा प्यारा सा ख्याल मेरे दिमाग में आया। I would marry, I would get married to a woman doctor who had plenty of money and good medical practice. मैं एक फीमेल डॉक्टर से शादी करूँगा जिसके पास खूब पैसे होंगे और अच्छी सी मेडिकल प्रैक्टिस उसने कर रखी होगी। She had to be fat for a valid reason, और वो डॉक्टर जो है वो मोटी होनी चाहिए, इसका भी एक वैलिड रीज़न है मेरे पास। अगर मैं कोई सिली मिस्टेक कर दूँ, अगर मैं कोई गलती कर दूँ और मुझे भागने का मौका चाहिए, भागने की ज़रूरत पड़े, तो वो मेरे पीछे भाग के मुझे ना पकड़ पाए, इसीलिए मुझे एक मोटी जो है डॉक्टर से शादी करनी है। इस तरह के विचार मेरे दिमाग में आ रहे थे। इस तरह के विचारों के साथ ही मैंने अपनी सीट वापस ले ली। चेयर में दोबारा बैठ गया मैं, उसी टेबल के पास सामने जो चेयर रखी थी उसमें मैं दोबारा बैठ गया। ऊपर से आवाज़ें आना बंद हो गई थी, थोड़ी देर तक कोई आवाज़ नहीं आई। सडनली एक डल थड की आवाज़ आई, जैसे कि कोई रबर ट्यूब जो है वो नीचे गिरी हो ग्राउंड पे। थड की यानी जैसे कि कोई चीज़ नीचे गिरी हो, कोई भारी चीज़ नीचे गिरी हो, रबर ट्यूब जैसी चीज़ कोई नीचे गिरी हो, इस तरह की आवाज़ आई। Surely nothing to worry about, क्योंकि इस तरह की आवाज़ें घर में आती रहती थी तो चिंता की कोई बात नहीं थी, उसने मन में सोचा। Even so I thought I would turn round and take a look. फिर भी मैंने, मुझे लगा कि मुझे पीछे मुड़ के देखना चाहिए कि क्या चीज़ गिरी है। No sooner had I turned that a fat snake wriggled over the back of the chair and landed on my shoulder. जैसे ही मैं पीछे मुड़ा, एक मोटा स्नेक चेयर के पीछे से रेंगता हुआ आया और मेरे शोल्डर के पास आ गया वो। The snake's landing on me and my turning were simultaneous. मेरा पीछे की तरफ मुड़ना और स्नेक का मेरे कंधों पे आना दोनों एक साथ हुए थे। साइमल्टेनियस का मतलब एक साथ होना। मैंने जंप नहीं किया, मैं कांपा नहीं, मैं चिल्लाया नहीं। इस तरह का काम करने का मेरे पास टाइम नहीं था, ना ही मौका था, क्योंकि अगर वो ऐसा कुछ करता तो स्नेक उसको हिट करता, उसको काट लेता। The snake slithered along my shoulder and coiled around my left arm above the elbow. Snake ने जस्ट स्लिदरिंग जो है, स्नेक की मूवमेंट को बोलते हैं। इस तरीके से जब स्नेक चलता है तो उसको स्लिदरिंग बोलते हैं। तो स्नेक स्लिदर करता हुआ मेरे शोल्डर के साथ साथ स्लिदर करता हुआ मेरी लेफ्ट आर्म के कोहनी के ऊपर वाले हिस्से पे कोयल कर लेता है वो। जैसे स्नेक जो है वो कोयल करके रैट को या दूसरे जानवरों को मारते हैं, भींचते हैं उनको, उनका दम घोंटते हैं, ठीक उसी तरीके से स्नेक्स की आदत होती है कोयल करने की। जो भी चीज़ उनको मिल जाती है, पेड़ों पे कोयल करते हैं वो, या जो भी चीज़ उनको मिल जाती है उस पर कोयल करते हैं। तो इस बार स्नेक को कोयल करने के लिए क्या मिला है, लेफ्ट आर्म के एल्बो से ऊपर वाले हिस्से पे वो स्नेक अपने आप को कोयल कर लेता है। उसका जो हुड है वो स्प्रेड आउट था, उसने अपना फन फैला रखा था। उसका जो सिर था स्नेक का वो मेरे से तीन या चार इंच की दूरी पे था मेरे फेस से। It would not be correct to say merely that I sat there holding my breath.
ये कहना ठीक नहीं होगा कि मैं वहाँ पे सिर्फ अपनी सांस रोक के बैठा हुआ था, मैं पत्थर हो चुका था। मैंने सिर्फ सांस नहीं रोकी थी, मैं इतना स्टिल हो गया था कि मैं एक स्टोन इमेज बन चुका था, पत्थर की मूर्ति बन चुका था मैं। लेकिन मेरा माइंड काफ़ी एक्टिव था, मेरे दिमाग में काफ़ी कुछ चल रहा था। The door opened into darkness, जो डोर था कमरे के बाहर और कमरे के अंदर, दरवाजे के बाहर और दरवाजे के अंदर, दोनों तरफ डार्कनेस थी। The room was surrounded by darkness, कमरे के अंदर भी अंधेरा था। In the light of the lamp I sat there like a stone image in the flesh. वो लैंप की लाइट जल रही थी, जो लैंप मैंने, केरोसिन लैंप मैंने शुरू में जलाया था, उसकी लाइट जल रही थी और मैं वहाँ पे मांस की एक स्टोन, स्टोन इमेज, फ्लैश की, मांस की बनी हुई एक स्टोन की तरह की इमेज की तरह वहाँ पे बैठा हुआ था। यानी इसका मतलब ये है, इस लाइन का मतलब ये है कि मैं बिल्कुल भी हिल नहीं रहा था, ठीक है, बिल्कुल स्टिल था मैं। I felt then the great presence of creator of this world. फिर मैंने फील किया कि भगवान जैसी कोई चीज़ होती है, यूनिवर्स को, इस वर्ल्ड को बनाने वाला कोई ना कोई है, भगवान वहाँ था। Suppose I said something and he did not like it. अगर मान लो मैंने कोई ऐसी चीज़ कही जो भगवान को पसंद नहीं आई, तो इसी वक्त वो मेरी जान निकाल सकता था, मुझे सांप से डसवा सकता था। तो जैसे सुपर नेचुरल चीज़ों में बिलीव करने लगता है डॉक्टर कुछ समय के लिए। I tried in my imagination to write in bright letters outside my little hut the words O God. मैंने अपनी इमेजिनेशन में, क्योंकि वो बोल नहीं सकता था, ओ गॉड, ओ माई गॉड, इस तरह से वो कुछ बोल नहीं सकता था, सिचुएशन ही ऐसी थी, इसीलिए मैंने अपनी इमेजिनेशन में ही ब्राइट लेटर्स में अपने दिल से, अपने छोटे से दिल से बाहर लिखने की कोशिश की, ओ गॉड मुझे बचा लो, इस तरह से कुछ लिखने की कोशिश की। यानी भगवान को दिल से याद कर रहा था मैं, ये मतलब है इस लाइन का। मेरे लेफ्ट आर्म में थोड़ा दर्द हो रहा था, जैसे कि कोई मोटी लेड की बनी हुई रोड, नहीं नहीं लेड की बनी हुई नहीं, मोल्टन फायर की, पिघले हुए, पिघले हुई आग की बनी हुई कोई गर्म सी रोड धीरे धीरे मेरी आर्म को क्रश कर रही हो, ऐसा मुझे लग रहा था उस स्नेक की वाइंडिंग की वजह से। The arm was beginning to be drained of all strength. धीरे धीरे ऐसा लगने लगा कि उस आर्म में ताकत ही नहीं बची है, सांप ने इतना बीच दिया था उसको। शायद ऐसा हुआ होगा कि स्नेक के उस बाह को जो है दबाने की वजह से शायद ब्लड का फ्लो जो है बाह में वो, आ, हिंडर हुआ होगा, जिसकी वजह से उसको ऐसा लग रहा होगा कि उसकी बाह में स्ट्रेंथ ही नहीं रही है। What could I do, मैं कुछ कर ही नहीं सकता था, मैं क्या कर सकता था। At my slightest movement the snake would strike me, death lurked four inches away. मेरी छोटी सी मूवमेंट से ही स्नेक मुझे स्ट्राइक कर देता, मौत मेरे से सिर्फ चार इंच दूर लटक रही थी, ठीक है, मेरे से सिर्फ चार इंच दूर लर्क कर रही थी। और अगर ये स्ट्राइक करता, अगर वो स्नेक मुझे स्ट्राइक करता तो मुझे कौन सी मेडिसिन लेनी है, मैं ये सोचने लगा। मेरे रूम में कोई मेडिसिन ही नहीं थी।
I was a poor foolish and stupid doctor. मैं एक गरीब, बेचारा, मूर्ख और स्टूपिड डॉक्टर था। मैं अपना थो-, थोड़ी देर के लिए अपना खतरा भूल गया और अपने आप पे ही मैं हल्का सा स्माइल किया। फीबली का मतलब हल्का सा स्माइल किया जिससे ज़्यादा मूवमेंट ना हो। अपनी मूर्खता पे मैंने स्माइल किया। ऐसा लगा कि गॉड ने मेरी तारीफ की, मैंने भगवान को याद किया था, अपने ऊपर स्माइल कर रहा था, ठीक है, तो शायद भगवान को, अ, जैसे मुझ पर दया आ गई, हम ये कह सकते हैं। स्नेक ने अपना हेड मुझसे दूसरी तरफ टर्न कर लिया, ठीक है, स्नेक ने दूसरी तरफ अपना हेड टर्न किया। अब स्नेक मिरर में देख रहा था, अपनी परछाई देख रहा था, अपनी इमेज देख रहा था मिरर में वो स्नेक, ठीक है। अ, तो लैंप रखा हुआ था टेबल के पास, इसलिए मिरर में सब कुछ नजर आ रहा था, कमरे में अंधेरा था फिर भी। I do not claim that it was the first snake that had ever looked into a mirror, but it was certain that the snake was looking into the mirror. मैं ये नहीं कह रहा कि ये पहला ऐसा स्नेक है जिसने मिरर देखा होगा, लेकिन ये बात कंफर्म्ड थी कि वो स्नेक उस वक्त उस मिरर में अपने आप को देख रहा था। Was it admiring its own beauty? क्या वो भी मेरी तरह अपने, अपनी सुंदरता की, खुद को हैंडसम बता रहा था, खुद की तारीफ कर रहा था? Was it trying to make an important decision? क्या वो भी मेरी तरह कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजन ले रहा था? जैसे लेसन के, अ, शुरू वाले पार्ट में हमने देखा कि वो नरेटर जो है वो देखते हुए, मिरर में देखते हुए कुछ डिसीजंस लेता है कि मुझे मूंछ रखनी चाहिए, मुझे एक फैट लेडी से, पैसे वाली लेडी से शादी करनी चाहिए, मुझे अपने चेहरे पे स्माइल रखनी चाहिए। तो शायद इसी तरह का कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजन वो स्नेक भी ले रहा होगा। शायद वो सोच रहा हो कि होगा कि उसको मूंछ रखनी चाहिए, उसको आई शेडो यूज़ करनी चाहिए, मस्कारा यूज़ करना चाहिए, या फिर अपने फोरहेड पे, अपने माथे पे एक वर्मिलियन स्पॉट, एक रेड कलर का जो है स्पॉट बियर करना चाहिए अपने फन के ऊपर, अपने सिर के ऊपर, ठीक है। कुछ स्नेक्स पे होता भी है वर्मिलियन स्पॉट। मुझे पक्का नहीं पता कि वो क्या सोच रहा था शीशे में देख के, मिरर में देख के। ये स्नेक किस जेंडर का था, फेम मेल था या फीमेल था, मुझे नहीं पता, मुझे कभी पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि जैसे ही स्नेक ने मेरी आर्म पे से अनवाइंड किया, मेरी आर्म पे से अपने आप को अनकोइल किया, खोला, and slowly slithered into lap, और फिर वो मेरी गोद में आ गया, जैसे स्लिदर करते हुए, मूव करते हुए। वहाँ से वो रेंगते हुए उस टेबल के पास गया और मिरर के पास जाके जो है चला गया, मिरर के पास चला गया। शायद वो अपनी रिफ्लेक्शन को, शायद वो अपनी इमेज को और ज़्यादा नज़दीक से देखना चाहता था, इसलिए वो मेरी बॉडी को छोड़ के उस मिरर के पास वाली टेबल पे चला गया। I was no mere image cut in granite. अब मैं स्टोन से बनी हुई कोई इमेज नहीं था। I was suddenly man of flesh and blood. मैं अचानक एक ऐसा, मतलब पहले मैं एक स्टोन इमेज बन गया था, अब जैसे ही सांप टेबल पे गया, मेरे शरीर से थोड़ा सा दूर गया, तब अचानक मुझमें जान आ गई। I was suddenly a man of flesh and blood का मतलब है अचानक मैं हार्ड मांस का एक आदमी बन गया स्टोन इमेज से, यानी मुझमें अचानक जान आ गई। अभी भी मैंने अपनी सांस रोक रखी थी। मैं चेयर से उठा क्वाइटली यानी चुपचाप दरवाजे से होता हुआ विरेंडा में आया और वहाँ से मैं कूद के आँगन में गया और जितनी मेरे पास ताकत थी पूरी ताकत लगा के दौड़ा। Phew, each of us heaved a sigh of relief. कहानी सुनने वाले जितने भी डॉक्टर्स थे, जितने भी बंदे थे, उन सुनो, उन सुन, सबने राहत की सांस ली हो, आखिरकार बच गया। किसने पूछा, डॉक्टर क्या आपकी वाइफ फैट है जैसा कि आपने डिसीजन लिया था? नहीं, डॉक्टर ने कहा, गॉड विल्ड अदरवाइज, भगवान की कुछ और ही इच्छा थी। मेरी वाइफ जो है, मेरी जो जीवन की साथी हैं, वो एक थिन रीडी, थिन रीडी का मतलब बहुत ही पतली पर्सन है और एक स्प्रिंटर है। स्प्रिंटर यानी तेज दौड़ती हैं, वो बहुत तेज दौड़ती हैं, ठीक है। तो जो डॉक्टर ने सोचा था ठीक उससे उल्टा हुआ। किसी और ने पूछा, doctor when you ran did the snake follow you? जब आप दौड़े तो क्या स्नेक भी आपके पीछे आया? डॉक्टर ने जवाब दिया, मैं दौड़ता ही रहा जब तक मैं अपने घर फ्रेंड के घर नहीं पहुँच गया, मैंने पीछे मुड़ के देखा ही नहीं। Immediately I smeared oil over oil over all over myself and took a bath. मैंने फ्रेंड के घर पहुँचते ही अपने पूरे शरीर पे तेल लगाया, क्योंकि सांप ने कोयल किया था मुझे, तो तेल लगाया और फिर नहाया। मैंने फ्रेश कपड़े पहने। अगली सुबह लगभग साढ़े आठ बजे मैं अपने फ्रेंड को और दो तीन और को लेके, एक दो और को लेके मे-, मेरे कमरे में आया, वहाँ से अपनी चीज़ों को कहीं और ले जाने के लिए, उस रेंटेड रूम को खाली करने के लिए। लेकिन हमने देखा कि हमारे पास कैरी करने के लिए कुछ था ही नहीं। वैसे ही वो डॉक्टर पुअर था, उसके पास सामान ज़्यादा नहीं था, और दूसरा उसके कमरे में चोरी हो गई थी। जो बचा कुचा थोड़ा बहुत सामान उसके पास था वो भी कोई, कोई चोर चुरा ले गया था। किसी थीफ ने ज़्यादातर चीज़ें वहाँ से रिमूव कर दी थी, ले गया था वहाँ से। रूम जो है वो बिल्कुल साफ था, चोर ने सब कुछ साफ कर दिया था, बट not really, लेकिन असलियत में नहीं। थीफ ने एक ऐसी चीज़ छोड़ दी थी जो मेरे लिए इंसल्ट की तरह थी। अब कौन सी चीज़ छोड़ दी थी जिसकी वजह से डॉक्टर को अपने फ्रेंड्स के सामने शर्मिंदा होना पड़ा, वो क्या चीज़ थी? कहानी सुनने वालों में से एक ने पूछा। डॉक्टर ने कहा, my vest the dirty one, मेरी वही गंदी वाली बनियान, मेरी वही not so white vest. The fellow had such a sense of cleanliness, वो जो चोर था उसके अंदर सफाई की कितनी सेंस थी। The rascal, वो रास्कल जो है वो मेरी बनियान को भी ले जा सकता था और साबुन और पानी के साथ धो के उसको यूज़ कर सकता था, लेकिन उसको तो मेरी इंसल्ट करनी थी, बनियान वहीं छोड़ गया, बाकी सारा सामान ले गया। Did you see the snake the next day doctor? क्या तो आपने अगले दिन भी स्नेक देखा डॉक्टर? डॉक्टर हंसा, I have never seen it since, मैंने तब से इसे नहीं देखा है। एक ही बार हमारा एनकाउंटर हुआ था, उसके बाद मैंने उसे नहीं देखा है। It was a snake which was taken with its own beauty. ये एक ऐसा स्नेक था जो अपनी ही सुंदरता से अट्रैक्टेड था, अपने आप से ही अट्रैक्टेड था, अपने आप की ही तारीफ करता था मिरर में देख के। शायद इस तरह का ये एक स्नेक था, ये अपने आप में अकेला स्नेक था, ऐसे ज़्यादातर नहीं होते। तो स्टूडेंट्स, ये था आपका लेसन The Snake and the Mirror. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाएं, ताकि जैसे ही आपकी क्लास का कोई नया वीडियो हम अपलोड करें अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे आपके डिवाइस तक। इसके अलावा जाने से पहले एक बार आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन को ज़रूर से ज़रूर चेक करें, वहाँ पे क्लास नाइन के लिए English, एस एस, साइंस और बाकी सब्जेक्ट्स के भी वीडियोज़ अवेलेबल हैं, कंटेंट अवेलेबल है, तो एक बार आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ज़रूर से ज़रूर चेक करें। Thank you for being with us.